जय हिंद friends, welcome to learning 360। मैं हूं अंजलि और आज हम पढ़ने वाले हैं स्वरों का वर्गीकरण। स्वर के कितने प्रकार होते हैं, स्वर का भेद। स्वर को जनरली हम लोग क्या करते हैं, कहते हैं ना, जैसे कि अगर क्लास में कुछ बच्चे बैठे हुए हैं तो आप उसको अलग-अलग तरीके से हाइट के बेसिस पे बांट सकते हैं, एज के बेसिस पे बांट सकते हैं, या फिर आप जेंडर के बेसिस पे बांट सकते हैं, बांट सकते हैं ना। तो अलग-अलग तरीके से हम किसी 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 बेसिस पे हम स्वरों का भी स्वरों को बांट सकते हैं। स्वर का वर्गीकरण होता है, स्वर का प्रकार होता है। तो हम चार बेसिस पे स्वरों को बांट सकते हैं। एक है उच्चारण काल के आधार पे। उच्चारण काल का मतलब है उसको बोल, उनको बोलते वक्त, उसको स्वरों का उच्चारण करते वक्त हमें कितना समय लगता है, उसके आधार पे बांटते हैं। उसके उत्पत्ति के आधार पे, उसका जन्म के आधार पे, किस तरह से उसका ओरिजिन हुआ है, किस तरह से उनका जन्म हुआ है। उसके बाद आता है जीभ के प्रयोग के आधार पे। ये थोड़ा ये चला गया है कि जीभ के होगा एक मात्रा। जीभ के प्रयोग के आधार पे हम जब उच्चारण करते हैं तो हमारा जीभ किस तरह से यूज़ हो रहा है, जो हवा है कहाँ पे टकरा रही है, आगे जीभ के आगे वाले भाग में, पीछे वाले भाग में, या मध्य या बीच वाले भाग में, वो हम पढ़ेंगे आगे। ओष्ठ के स्थिति के आधार पे, ओष्ठ मतलब होता है हमारे लिप्स, हमारा होठ। हमारे होठ जब हम बोलते हैं तो हमारा होठ का शेप कैसा बनता है। जैसे हम अ बोल रहे हैं तो हमारा अ, तो हमारा होठ पूरी तरह से गोल नहीं बन रहा, और जब हम ओ बोलते हैं ओ, तो हमारा होठ पूरी तरह से गोल सा बन जा रहा है, छोटू सा, है ना। तो ये इसके आधार पे हम स्वरों को कैसे बांटते हैं। तो अगर आपको याद होगा तो एक बार कमेंट में बता दीजिए कि स्वर हमारे टोटल स्वर कितने होते हैं। और उसी ग्यारह स्वर, अच्छा मैं ही बता दी, स्वर हमारे ग्यारह होते हैं और उस ग्यारह स्वर को ही हम किस तरह से बांटते हैं, कौन सा किसके आधार पे बढ़ जाता है। तो पहले हम पढ़ेंगे उच्चारण काल के आधार पे। उच्चारण काल के आधार पे अगर हम पढ़ें तो स्वर का, स्वर के तीन प्रकार होते हैं, एक ह्रस्व स्वर, एक दीर्घ स्वर, तीसरा प्लुत स्वर। ठीक है, पहला आता है ह्रस्व स्वर। क्या होता है, जिनके उच्चारण के समय हमें कम समय लगता है, या बोल सकते हैं दीर्घ स्वर की अपेक्षा आधा समय लगता है। ठीक है, जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उसे हम लघु स्वर कहते हैं, या इसको हम कभी-कभी मूल स्वर भी कहते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन में कभी-कभी मूल स्वर भी आ सकता है। इसके चार होते हैं। इसका मतलब क्या है कि जब आप बोल रहे हैं ना अ, इसमें का एग्जाम्पल देखिए, इसका जो उदाहरण है अ, इ, ये छोटी ई है, इसको छोटी ई नहीं बोलेंगे, उसको इसको अब हम ऐसे पढ़ेंगे अ, इ, उ, री। ठीक है, तो जब आप इसका उच्चारण कर रहे हैं तो आपको समय नहीं लग रहा ज़्यादा। अब देखिए आ बोलिए, अ, अ, आ, है ना, तो अ को आ, अ बोलते वक्त आपको कम समय लग रहा है आ के कंपेयरिंग में। तो आ क्या आ जाता है, दीर्घ स्वर में आ जाता है, दीर्घ उसके उससे ज़्यादा समय लगता है, दो गुना समय लग रहा है, और वही अ बोलने में कम समय लग रहा है, आधा समय लग रहा है। तो जो, जो स्वर को, जो स्वर के उच्चारण के समय हमें आधा आधा समय लगे या फिर कम समय लगे, किसके कंपेयरिंग में, दीर्घ स्वर के कंपेयरिंग में। कभी-कभी आपसे पता है ये डेफिनेशन, डेफिनेशन भी ज़रूरी है जानना। पहले तो हम डेफिनेशन देख लेंगे, उसके बाद अपने भाषा में उसको समझेंगे।
डेफिनेशन भी इसलिए जानना ज़रूरी है क्योंकि कभी कभी ना डायरेक्ट डेफिनेशन से चार ऑप्शन दे के क्वेश्चन पूछ देता है। लिपि क्या है, या फिर ह्रस्व स्वर का क्या डेफिन ये परिभाषा है, या दीर्घ स्वर किसे कहते हैं, प्लुत स्वर किसे कहते हैं, प्लुत स्वर का क्या यूज़ है। तो हम पढ़े ह्रस्व स्वर भी पढ़े हैं, जिनके उच्चारण बार बार हम रिपीट कर रहे हैं आप रिवाइज कराने के लिए कि इसमें कोई डाउट ना रहे। जिनके उच्चारण में हमें कम कम समय लगे वह ह्रस्व स्वर होता है। इसका, इसके चार होते हैं। आपसे अगर पांच ऑप्शन दे देता है जिसमें आप क्वेश्चन हम जब डिस्कस करेंगे तो आप देख लीजिएगा, याद रखिएगा कि ह्रस्व स्वर क्या होता है और ये कौन कौन से कौन कौन से एग्जाम्पल ह्रस्व स्वर में आता है जिनके कम समय, आप उच्चारण करके देख लीजिए, अ, इ, उ, री, ठीक है। दीर्घ स्वर क्या आता है, जिन, जिनके उच्चारण में, जिन स्वरों के उच्चारण में लघु स्वर से दुगना समय लगे। लघु स्वर मतलब यही हमारा ह्रस्व स्वर, जिनको लघु स्वर भी कहते हैं या मूल स्वर भी कहते हैं, ठीक है। कभी कभी आपको ह्रस्व मिल जाएगा क्वेश्चन में, कभी लघु स्वर मिल जाएगा, कभी मूल स्वर मिल जाएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। ह्रस्व स्वर को बोलने के कम कंपेयरिंग में आपको दीर्घ स्वर में दो गुना समय लगता है। जैसे अ बोलने में आपको आधा लग रहा है ना, अ, आ, आ में ज़्यादा समय लग रहा है, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, ठीक है। तो ये ह्रस्व स्वर के कंपेयरिंग में दीर्घ स्वर में, दीर्घ स्वर को बोलने में ज़्यादा समय लग रहा है। ग्यारह है टोटल हमारा, ग्यारह है। दीर्घ और ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर को हम बांट दिए, चार इसमें आ गया है और बचा हुआ दीर्घ स्वर में आ गया है। अब प्लुत स्वर को किसमें डालें, प्लुत स्वर का क्या एग्जाम्पल लेंगे, चलिए देख लेते हैं। देखिए प्लुत स्वर हमारे संस्कृत से रिलेट, संस्कृत में आ जाता है ज़्यादा, हम लोग ज़्यादा उच्चारण नहीं करते हैं, इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं आता, इसलिए इसको, इसके लिए ज़्यादा हम नहीं बोलेंगे। पर हाँ, दो चार क्वेश्चन पूछ लेता है, कभी कभी पूछा है, और आप एक basic जान के रखिए। तो प्लुत स्वर भी हम देख लेते हैं। प्लुत स्वर क्या है, जिन स्वरों के उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है या फिर तीन गुना समय लगता है। जब आप अ बोले तो आपको आधा लगा, आ बोले तो उसका दो गुना लगा, ओम बोलेंगे तो आपको उससे ज़्यादा लगेगा। जैसे इस या, या फिर आप दो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, या पूछेगा प्लुत स्वर का परिभाषा क्या है, प्लुत स्वर कहाँ प्रयोग होता है, प्लुत स्वर कहाँ प्रयोग होता है, ये ये भी पूछा जा सकता है। जैसे हम बोल रहे हैं कि अगर हम किसी को बुला रहे हैं, कैसे हम प्लुत स्वर कैसे यूज़ करेंगे, जो हम बोलते हैं वही तो हम लिखते हैं ना, वो लिख रहे हैं इसलिए हम पढ़ रहे हैं। तो मान लीजिए अगर हम बोल रहे हैं, ऐसे लिखे मोहन, मोहन इधर आना, तो मोहन इधर आना तो सिंपल है मोहन लिख देंगे, पर हम बोले मोहन इधर आना, तो जब हम जोर से जो बोले और ज़्यादा समय लगा, मेरे को जब हम पुकार रहे हैं किसी को, तुमको ज़्यादा समय लग रहा है ना, मोहन, समझ रहे हो, तो ये जो समय थोड़ा मेरे को जो ज़्यादा लग रहा है क्योंकि हम किसी को पुकार रहे हैं, पुकारते वक्त हम लोग थोड़ा टानते हैं ना, वो जो टानने का जो उच्चारण है उसको भी तो हम लिखेंगे, लिखेंगे कैसे, उस जो ज़्यादा देर तक जो समय लग रहा है ना, तीन गुना से जो समय लग रहा है, वो हम उस, उसको जो हम उच्चारण में लिखेंगे, उसको हम, उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, प्लुत स्वर यूज़ करते हैं। तो इसका दो प्रयोग है, किसी को पुकारने के लिए या ये और सॉरी या नहीं, और मंत्र के उच्चारण के लिए, ठीक है। तो आपसे दो क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये भी ये भी पूछ सकता है कि किसी को पुकारने के लिए या किसी मंत्र के उच्चारण में हम किन स्वरों का यूज़ करते हैं, तो आपका आंसर होगा प्लुत स्वर का यूज़ करते हैं, ठीक है। बस इतना ही पूछेगा। ये हम लोग पढ़ लिए, उच्चारण काल के आधार पर पढ़ लिए। अब हम पढ़ेंगे उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार, उत्पत्ति मतलब हमारा जन्म, है ना। स्वर का जन्म कैसे हुआ है, स्वर का जन्म कैसे, किस तरह से हुआ है, इसके आधार पे स्वर को हम दो प्रकार से, दो प्रकार में बांटेंगे। एक हमारा होता है मूल स्वर और दूसरा होगा संधि स्वर। संधि स्वर को गुरु स्वर भी बोलते हैं, दीर्घ स्वर भी बोलते हैं। क्या इसको हम लोग बोल सकते हैं कि संधि दीर्घ स्वर। मूल स्वर क्या होता है? जो एकदम basic है, जो एकदम फंडामेंटल है, जो एकदम basic है और जो एकदम फंडामेंटल है, जैसे अ, इ, उ, री। देखिए ये जो बना है ना, इसी पे जैसे हम लोग फिजिक्स में पढ़े हैं ना फंडामेंटल क्वांटिटी, जिससे सारा कुछ बना है, वो किसी से नहीं बना, वो इंडिपेंडेंट है। जैसे अ, अ किसी से मिलकर नहीं बना, पर अ से मिलके बहुत कुछ बनेगा, बहुत सारा स्वर मिल बनेगा, व्यंजन बनेगा, वो हम लोग पढ़ेंगे। तो जो अ, इ, उ, री, ये जो है ना, ये मूल स्वर है, इसी इसी के मदद से और सारा स्वर का ओरिजिन हुआ है। हम अब आता है संधि स्वर। मूल स्वर का अगर आपसे चार ऑप्शन दे दें, चार ऑप्शन में से आपको पता, आपको पता होना चाहिए कि मूल स्वर क्या है, मूल स्वर, मूल स्वर का एग्जाम्पल क्या है, आप से इतना पूछ सकते हैं, ठीक है। तो हम याद रखेंगे हमारा चार है, चार मूल स्वर होता है और बाकी जितना है वो हमारा संधि स्वर होता है। संधि मतलब क्या होता है, जो आपस में जब आप मिल के कुछ बनाते हैं ना, मिल के बना रहे हैं तो एक नया चीज़ बन रहा है, उसको बोलते हैं संधि स्वर। तो आ, ई, उ, ए, ये सब जो है, ओ, औ, ए, ये सब क्या है, ये संधि स्वर है। ये ये अपने आप नहीं बना, ये दो को मिला कर बना है। जैसे आ कैसे बना है, अ और अ को, ये दो मूल स्वर को, अ और अ दो मूल स्वर को मिला के एक आ बना है, ठीक है, एक संधि स्वर बना है। बड़ी कैसे बना है, दो छोटी ई ई को मिला के हम बड़ी ई बनाए हैं। उ उ उ को मिला के हम बड़ा उ बनाए हैं। उसके बाद आता है हमारा ए, अ और ए को मिला के ए बना है। और देखिए आप देख पा रहे होंगे अ, ई, उ, ये सब जो है, ये सब इसके प्रयोग से हम एक नया स्वर बना रहे हैं, संधि स्वर बना रहे हैं।